अव पावन प्रग्या पुराण मदरिये ते पहला सवने सद बुद्धी मले सवनु कल्यान थाए शव उज्यल भविश्यना मार गया अगर्वदे ते विद्धिव्य भावना थी एक गायत्री महामंत्र अने पावन गुरु मंत्रा अम् भूर्भुवाहश्वाह तत्सवितुर्वारेन्यं भर्गुदेवस्य दीमाहि दियोयोनाह प्रचोधयात् ओम अखंड मंडलाकारं व्याप्तं ये नुचराचरं तत्पदं दर्शितं येन तश्मै स्री गुरुवे नमां ओम आयातू अरदे देवी त्रिक्षरे ब्रहम वादिनी गायत्रै छंद शामात ब्रहमयोनेर नमोस्तुते ओमस्री गुरुशत्ता येनमा ओमस्री गायत्रिदैवी येनमा ओमस्री खुलदेवी माता येनमा आवाहयामी स्थापयामी ध्यायामी ततो नमस्कारं करोमी पावन प्रग्या पूराणमा नारी मात में प्रकर्ण चाली देवी छे नारी मात में आगडवधारता पुज्ये गुरुदेव के छे नारी त्यारा प्यारा रूप प्यारना प्याला पिवडावया खुब विविद तारा रुपो वर्णोता आखमा आवे अस्त्रू खूब माता समान मूर्ती सोध्वा ठेर ठेर हुँ भटक्यों खूब प्रेम अने करुणानी मूर्ती दुख वेठी दिव्य प्रेम दीदों खूब भणावी गणावी ने मोटों की दो आशिर वादपन आपया खूब संसार माथी तेने विदाय लिदी त्यारे पोके पोके हुँ रड़्यों खूब बैनी थेईने मारी शाथी बाडपन मारमवा आवी तूँ वाड खेंच तो मुक्का मारतो तो पन भाई भाई कहती तूं रडती रडती विदाय थैई पन राखडी थी रक्षा सदा करती तूं जारे जारे तूं यहाद आवे छे त्यारे छानो छानो रडतो हूं पत्नी थैने शमरपण की दूं त्याग बलिदान की दा खूब लक्ष्मी बनीने मारे घहर पधारी काम काज मारे संभाड़या खूब मारा परिवारनी सेवा के दी प्रेम ना अस्त्रु वहावया खूब प्रेम ना प्याला जे पिवडावया अम्रुत पड़ तेनी आगड तूच अम्रुत पड़ तेनी आगड चूच दिक्री थैने मारे त्याँ पधारी आनंद किलोल कर्या खूब वाड खेंचती बचका भरती, लाड पण मने करती खूब, पगले पगले जरुर पड़ता, सेवा मारी करती खूब, सासरे तेने वडावीने, याद आवे त्यारे हूँ रडतो खूब, याद आवे त्यारे रडतो खूब, माता बहिनी पत्नी न पुत्री थी, हे प्रभू जिंदगी ते भरी दिदी, वीवी दरूपे स्नेहन सरिता वहे, तेवी व्योस्था खुब करी दिदी, प्रभू जगत आजे सुष्क बन्यू छे, जल्दी थी लावो नारी सदी, प्रेमना पियूस पीपी न दुनिया, थास फरी थी हरी भरी, प्रेमना पियूस पीपी न दुनिया, थासे फरी थी हरी भरी, अदभूत नारी मात्मेनू वर्णन बतावता गुरुदेव लखे छे, वीवी दरस्तांतो द्वारा, आपनना रदैंगम थाय, आपनी आबदी व्योवातो, आपना जीवनमा उत्रे, आप प्रुथ्वी पर उपेक्सा पूर्ण नजर नाखीन व्यांग मा कयोंचे, उन जोओंचों के आजकाल तों बवु अरिश्वर्य थी फूलाई गईचे, पड़ एक वात ना भूलीच, के ए बद्दू मारी कृपानू ज फढ़चे, माराज प्रकास, पवन अने मे आपेला पदार्थोना कार्णेज आजे तुँ लैराई लै रही रही छे, त्यारे प्रुथ्वी बोली छे के स्वामी जारे आप मारामा भड़ी गया छो, तो पची नकामी द्रुणा सा माटे करो छो, प्रुथ्वी नियावी नम्बरता पुर्ण वानी आगड आकास जूकी अने ते कई बोली से क्यों न थी, आजे समाज मां स्त्री पुरुष्णा सबंदो पुरुथ्वी निया आकास जेवाज छे, बन्ने जो एक बनी ने रहे, पुरो सस्त्री ने आगड वध्वानी तक आपे, तो क्याई पन वैमन श्य नराहे, अने सतत, सतत प्रगति थती रह पोतानी मोटाई साबीत करवा माटे लोको एक बिजाने हलका पाडवानो प्रहेत्न करेचे, परंतु गणू करीने तेओ सफड थता न थी, उल्टा पोतानी जातने ज बदनाम करेचे, एनो बिजो उपाए एछे, ते पोताना विद्यार्थियोंने जणावता एक सिक्सक्य काड़ा पाटिया पर एक लिटी दोरी, अने विद्यार्थियोंने कयूं, आ लिटीने भूस्यावगर ना नि करी आपो, करना बदा विद्यार्थियों प्रहेत्न करेचे, कोई ये प्रमाने करी सक्यूं नहीं, बदा चुप बेसी रहा, ते आरे सिक्सक्ये लिटीनी बाज करवा माटे, कोईने अलका पाड़वानी जरूर नथी, कोईने मारवानी जरूर नथी, कोईने निंदा एरसाई करवानी जरूर नथी, बिजाओनी सर्खामनीमा वदू उच्च कक्सानों पूरुशार्थ करवा माँ आवे, तो स्वाभाविक रितेज पोताने मोटाई प् विदात आये, एको और मनुष्योंने मदत करवा माटे, एक देवदूत मोकलेओ, अने एने कईउं, के जेनी जे मनुकाम ना होये, ते पूरी करजे, देवदूते पोतानु काम, तत पर ताथी करतो रहो, असंख्य लोकोए, खुब अनुदान मेर्वया, छता पड़ कोईन अमडी आ निस्फडताने लिदे, मनुष्यों देवदूत, विदाता, त्रणे खिन अता, मनुष्यों देवदूत, अने विदाता, आ त्रणे परेशान हता, नारत जीना अनुकारण सो दिलाववा मोकलेओ, तो खबर पड़ी के मनुष्यों बदा दुरगूनों मा फसाहे जे मडे छे, तेने अनाचार मा खर्टी नाखे छे, दूर विवशनों मा खर्टी नाखे छे, परिणामे गरीबाई टड़ती नथी, अने संकटों दूर थाता नथी, विदाता है देवदूत ने पाछो बोलावी लिदो, अने एने नवो आदे सापयो, के तु मात्र, अने सदाचारी लोकोनी जेवा करजे, अनाचारी लोकोने वर्दान नापिस, त्यार थी, अत्यार सुधी, आज क्रम चालतो रहो छे, देवोनी मदद तो मात्र सज्जनों तरीके स्त्रियोनेज मडेच, दूर जनोंनी प्रास्ना सांबड़वामा आउती नथी, अने ते न निरर्थ रहेचे, सज्जन तानु प्रामान स्त्रियों मा वधारे होईचे, अने आथी, एने सहज रितेज, बदा आनु दान मडता रहेचे, जो एनु लाब बदाए मेडवो होई, तो स्त्रिनु शनमान थमूं जुए, जे स्त्रिनु शनमान करसे, एनु देवो शनमान कर स्त्री ने आगण वदार्वाना प्रहेत्नों पन करता रहे हो जुए। परंतो आतलू पूर्तो नथी। एमने बेकदम आगण वदीने आकारिय खास करीने पोताना माथे लेवुँजुए। कि तेवो नवी पेडीने प्रतिबावान बनावे। नवी पेडी ज राष्ट्रनी साची संपती छे। एनी प्रगती उपरज शाउनी प्रगती नो आधार छे। आ कार्यमा स्त्रियो हम्मेशा पूरोशोथी आगण रही छे। अने आजे तो एमने आधिशामा वधारे आगण वदू जुए। अधवुत द्रश्टान तो द्वारा गुरु दे बतावे छे के मिठिल्याना महापपंडित मंडन मिश्ट्र अने जगत गुरु शंकराचार्य जीनी वच्चे एकवखत सास्त्रार्थ थयो। मंडन मिश्ट्र आरवा लागया तो एमनी पत्नी भारती जे एमना जेविज विद्वान हती। तेने कईूं के मिश्ट्र जीना आड़दा अंग रूपे हुँ आजर छु। मारा पति एम हारी नसके। सास्त्रार्थ नो उर्त्रार्थ हुँ पूरो करिश। लामबा समय सुधी सास्त्रार्थ चाल्यों छे बारती नी विद्वता जोई और बदाज विद्वानो आस्चर चक्कित थाई गया छे। बन्ने पति पत्नी बन्ने हारी गया एमने संकराचारे जीनी पास दिख्षा लिदी और वेद धर्मनो प्रचार प्रशार करवा लागया छे। दूर भाग्ये जनम थी मांडीने घडपन सुधी रामबाईनों पिछों न छोड़े। आपने रामबाईनों एक अध्वुत द्रस्टांत आपयोंचे। चिंतनी अचे, मननी अचे। दूर भाग्ये वस जनम थी मांडीने घडपन सुधी आ रामबाईनों आ दूर भाग्ये पिछों न थी छोड़े। माता पिता मरी गया, तथा भाई बैन पन मोत्रने बेट्या, अने त्रिस्वर्षनी उम्रे आ रामबाई विद्वा थाई गयाचे। एमने एक पुत्री हती, मदद करेवु पोतानु कोई ज नहतु। आवी परिष्थितीमा कोईनी मदद मेडवानी आसा राखवाना बदले रामबाई पोताना पगुपर उभा थाया। पिता जी कथा पुरान वाज्ता हाता, संस्कुरुत ना विद्वान हाता, बस पिता तरप्थी एमने एज अनुदान मडियू हतु। तेथी तेवो पण कथावार्ता करी अने आजी वी का मेडवा लाग्या चे। साथे साथे ठेर ठेर परिब्रह्मन पण करता रही पोतानू सिक्षण पण वधारियू छे। अंग्रजिनू सारू एवो गण्यान मेडवया पची एमने इंगलेंड जवानी पड़तक मड़ी छे। त्याथी पाचा फर्या पची तेवो नारी उतकर्ष्ण एमने मैलावो माटे केटलाई विद्ध्यालयो अने छात्रालयो खोल्या चे। जे कुरिवाजोना कारणे भारती नारी ने दबाई चमपाईने रहेवू पड़तू हतुं ए दूर करवा माटे एमने काईज बाकी न राखे। नारी जागरण माटे अने एक संगठोनों बनावया चे। अने विरोध्योनी चिन्ता कर्यावगर पोताना काममा बहादूरी पूर्वक आगण वद्याचे। अने आब बदो यस ए रामाबाईना फाले जाएचे। एक बिजूद रष्टांत पन आप्योचे गुरुदेवे माता पार्वति देवेनो जन्म अम्रुत सर्मा थयो होतो। क्वेटामा तेमना लगन थया आता अने तेवो मात्र बेज वर्षमा विद्वा थया चे। पोताना देशनी सेवामा जीवन न्योचावर करी एमने वैधव्यनू दुख होचू करवाना प्रयत्नो करया। ए वक्ते गांधी जीनो सोतंत्रता संग्राम पूर जोशमा चालतो होतो। पार्वति देवी सिख्षिकाना पद पर थोड़ादी उसो सुधिज रहया। त्यार पचेमन राष्ट्विय महिला सभा ने कुमारी सभानू गडतर करी। रोडी चुष्ट समाज सामें टककर जिलता जिलता ए बन्ने संस्थावनी स्थापना करी। अने त्याने ए जमानामा जादू जेवू आश्चरी जनक काम मानुआ मायूँचे। आमाता पार्वती देविश्चन ओगणी सो बाविश्थी मांडी ने ओगणी सो ब्यताली सुधी माँ छव वखत्तो जेल मा गयाचे। अने सात वर्शुधी कठोर यातना उशहन करीचे। पंजाब मा नारी जाग्रणनू सुत्र संचालन पन एमने करियोचे। त्यानी अज्जारो स्त्रियो स्वतंतरता संग्राम मा जेल मा गयी। कूरी वाजो अंधस्रदा दूर करवामा एमने खोबज साहस करी देखारियोचे। 82 वर्शनी उमरे पन एमनामा युवको जेवो उच्छा हातो। केट-केटला द्रस्तान तो गुरुदेवे नारी जागरनने माटे आप्या छे। अने आतकर युगमा बनी गयेला द्रस्तान तो छे, मृत्यु लोकमा बनी गयेला द्रस्तान तो छे। पूर्वे पण बनेला छे तेमाज मृत्यु लोक मा आ काड मा बनेला द्रस्तान तो छे जो तीबा फुलेनो जन्म पुनाना एक मारी कुतुम मा थे होतो तेवो शारी कमारी करी सके ए एतुथी तेमना वडिलों एमने उच सिक्षन पावी परंतु एमने तेवकतना समाज पर नजर करी तो एने सुधार्वा माटे प्रहेतन जरूरी लाग्यो मारी होवाना कारणे एमने लोको अच्छूत मानता हाता बदो समाज अच्छूत मानवामा आओता हाता आने मानतो होतो आवी परिस्थितिमा अंगत कमारी करवाना बदले समाजने सुधार्वानु काम यमने वधारे लाग्यों। द्वारा लोकोना विचार बदलवा माटे ना प्रहत्नो करता आता। एमना पत्निये एमने संपुर्ण सहकार आप्यों। एमना प्रहत्नो थी मैला समिती कन्यावी द्याले विद्वा विवा अंदोलन जिवा केटला है प्रगती शिलकार्यों आत धर्वामा आव्याचे। पोताना कार्योंने लिदे तेव महात्मा फूलेना नाम थी प्रकास्ति प्रख्यात थयाचे। एमना आंदलोनोनो आखा महारास्ट्र उपर प्रभाव पड़ेओ छे। सुब लक्ष्मीना लग्न एक आठ वर्षनी उमरे थयाचे। सुब लक्ष्मी ना निदिकरियती आठ वर्षनी अने एमना लग्न कर्याचे। अने लग्न बाद बे वर्षमाज तेव विद्वा थयाचे। एमक ते धक्षिन बारतना ब्रामन परिवारों मा स्त्रियोंने बनावानों रिवाज नहोतो। छता पन सुब ना पिताये सहाज करी अने एमने बनाव्याचे मेट्रिक थयाचे। पड़ी कोवेंट कोलेज माते ओबीये थयाचे। केटली अजग्याये थी नोकरीनी ओफरों आवीचे। परन्तो एमने तो पोताना जेवी दूर्दसा वाली इंदु विद्वाओनी सिक्षण व्यवस्था करवा पाछण। पोतानु समग्र जीवन खर्ची नाख्योंचे। एमने स्थापेलू त्रावण कोर्णू विद्वा सदन पत्यार सुधी खूब बारे प्रगती करी चुक्यों छे। नंदा नामनी एक दिकरी निवातावी चे। नंदा पन संपन गर्मा परिनी हती। परंतो एनु मन विशय भगों म फसायू नई। एने पोताना माता प्रजापती गउतमीन प्रास्ना करी के एने आपराधिन तामाधी मुक्त करी औने परमार्थ जीवननु द्वार खोलवानी आगने आपे। तथा अगतनी शेखा मनती एना परिवारे पन बउद धर्मनी दिख्षाली दी औने नंदाने बिख्षूनी तरीके जनकल्यान करवानी आगन्यापन मड़ी गईचे। औने खूब जनकल्यान करियूँचे। महाराजा बिम्बिशार ने बउद धर्ममान खुब निष्ठा हाती। एमनी पत्नी खेमा शर्वात्मा खुब विलास्प्री हाती। परंतु जारे भगवान बुद्धेने गर बिख्षालेवा माटे आव्या। त्यारे राणिये पतानु मस्तत एमना कमंडड उपर मुकी दिदू। अने बिख्षू अनि जेम पताने पन सत्प्रयोजनुमा जोत्री दिवानु आग्रह करे। बिम्बिशार एमा जरायाडा नथी आव्या। खेमा स्त्री वास्ति पहुची पने पताना व्यावशाय बुद्धी थी आश्त्रमने स्वर्ग जेव बनावी दिदू। तथा गत एने महा प्रग्यावती कैने बोलावता हता। राणि लक्ष्मी बाई नुपना दुभूतु दाद्राना प्युचे। राणि लक्ष्मी बाई ये बचपन थी ज घोडे शवारी तथा सस्त्र चलावानी प्रविणता मेडविली थी आती। तेवों कहता हता के जो अउशर मडे तो स्त्रियों पूरुशों करता है कोई पन रिते पाचड ना रहे। तेमना लग्ण जाशीना राणा गंगारा उशासे थया हता। राजाना मृत्युबाद श्यासन येमने पोताना आथमा लिदू अने सस्त्रोनी पन एक फोज बनावी। अंग्रे जो एवी खटपट माहता के राणी वार्शी 15,000 रुपया आपी पेंसन आपी ने गादी परसी उतारी मुखवी। पन तेओ ये माटे तैयार न थया। येमना लश्करे ये विश्तारना अंग्रे जोनी सापसूफी करी दिदी। आथी अंग्रे ज लस्करे जासी पर बारे चड़ाई करी लक्षमी बाई लड़या तथा कलापी तथा ग्वालीयर साथे संदी करी मदद मेडवा प्रहेत्न कर्यो परंतु मदद मड़ी नही। येथी येमने जाते ज पोतानी जाते ज पोतानी मोर्च संबार्य अने अंग्रे जोना छक्का छोडावी नाख्या छे। गोर्यो थी येमनु सरिर अने गोरो बन्ने चारनी जेवा थेई गए आता गास ना एक डकलामा गुषी जोई गोशी जैने एमने आगल गारी दिदी के जेथे एमनों सरेर अंग्रेजोना आथपना आवे आवे महान नारियो आपना भारत वर्समा देगेई से अंग्रेजी सेना पतिये जारे आसमाच्या सांबडी ने कयूं कि आ देश मा साची मर्द हता एक लक्ष्मी में आई अवी अधभूत वा तो द्वारा नारी नी समयतनाने जागरूत करवामा एना साहसने जागरूत करवामा एना उत्साहने जागरूत करवामा गुरू देवे अधभूत नारी प्रक्रण मा दिव्य कथा लखीजे वदो कथा आउतिकाले करीशूं आजिनु अहिया नारी मात्म प्रक्राण नो विशाई पुर्ण करिशों आम्भुर्भुवाश्वा तत्सवितुर्वारिन्यं भर्गोदेवस्य धीमाहि धीयोयोना प्रचोधाया